Hello dear students, आप सबके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है कि आपकी जो Merit List है और काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो आ चुका है। तो जैसा कि हमने आपको बताया था कि इसी हफ्ते आपकी जो Merit List है वो आ जाएगी और आपकी जो काउंसलिंग है उसका शेड्यूल भी आ जाएगा। तो फाइनली डिपार्टमेंट की जो Merit List है वो जारी कर दी गई है और आपका जो काउंसलिंग का शेड्यूल है वो भी जारी कर दिया गया है। तो school of eminence और मेरिटोरियस स्कूल दोनों के लिए काउंसलिंग का शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया गया है और जो Merit List हैं वो भी जारी कर दी गई हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं प्रॉपर आपको सारी जो जानकारी प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट हैं हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, बट अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि बहुत मेहनत करता हूँ मैं आप सबके लिए जो भी इंफॉर्मेशन आती है सबसे पहले प्रोवाइड करने की। तो मुझे खुशी होगी कि अगर आप पहली बार आए हैं और चैनल में नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब किया है तो अच्छा लगेगा हमें भी। और आप इस नोटिस में देख सकते हैं कि जो पब्लिक नोटिस जारी किया गया है, तो यहाँ पर जो मेन मेन पॉइंट है वो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर school of eminence के लिए 118 स्कूल है और 10 मेरिटोरियस स्कूल हैं, जिसमें एक जो स्कूल है वो लड़कियों के लिए है। तो लड़कियों के लिए जो नाइन्थ क्लास का रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो चुका है। तो 11th class के लिए एडमिशन के लिए और नाइन्थ क्लास के एडमिशन के लिए जो एक एग्ज़ाम था वो लिया गया था 30 मार्च को, तो उसका जो रिजल्ट है वो भी जारी कर दिया गया था। ठीक है, अब school of eminence और मेरिटोरियस स्कूल में दाखिले के लिए जो एलिजिबल कैंडिडेट है उनके लिए अलग अलग जो लिस्टें हैं वो तैयार कर ली गई हैं। मेरिटोरियस स्कूल की जो लिस्टें हैं वो पब्लिक नोटिस के साथ अटैच कर दी गई हैं। तो school of eminence की जो लिस्टें हैं, Merit लिस्टें जो हैं वो जो school of eminence है उनकी आईडी में अपलोड की गई हैं। ठीक है, तो जो school of eminence की Merit List है वो कैसे मिलेगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल जो मेरिटोरियस की मेरिटोरियस की जो Merit List है वो आपको कैसे मिलेंगी वो भी मैं आपको बताऊंगा, सारा प्रोसेस बताऊंगा आपको। पहले हम ये लेटर पढ़ लेते हैं। अब यहाँ पे काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो भी बता दिया गया है कि आपकी जो काउंसलिंग है वो 9 मई से शुरू हो रही है मेरिटोरियस स्कूल की, और school of eminence की जो काउंसलिंग है वो शुरू होगी 15 मई 2024 से। तो इसके लिए जो लिस्टें हैं वो तैयार कर ली गई हैं और आपको जो शेड्यूल है वो भी बता दिया जाएगा आपने कौन कौन से स्कूल में कैसे कैसे जाना है। ठीक है, तो फिलहाल मैं काउंसलिंग के शेड्यूल में पहले बता दूं आपको क्या क्या शेड्यूल है। तो देखिए यहाँ पर जो काउंसलिंग का शेड्यूल है यहाँ पर मेरिटोरियस के लिए छियालीस सौ सीटें हैं वो फिल की जाएंगी। ठीक है, इसके लिए काउंसलिंग का जो समय है वो 9 मई 2024 को है, सुबह 8 बजे से लेकर 5 बजे तक होगी आपकी काउंसलिंग। तो जो Merit List है वो जेंडर वाइज है, यानी कि लड़कों की अलग है और लड़कियों की अलग है। तो पहली आपकी जो काउंसलिंग होगी वो 9 मई को होगी, क्योंकि उसके बाद 10 को छुट्टी है। उसके बाद आपकी 11 मई को शनिवार को होगी आपकी काउंसलिंग, उसके बाद संडे को भी है आपकी काउंसलिंग, उसके बाद मंडे को भी है काउंसलिंग। तो देखिए संडे वाले दिन भी काउंसलिंग रखी गई है। और शनिवार की बात करूँ तो शनिवार भी सेकंड सैटरडे, उस दिन भी छुट्टी है, उस दिन भी आपकी काउंसलिंग रखी गई है। तो लड़कियों के लिए जो गिनती है वो 1 से 8 है और लड़कों के लिए जो 101 से लेकर 600 तक है। तो यहाँ पर आप सभी शेड्यूल जो है वो दे सकते हैं। तो 800 लड़कियाँ और 600 लड़के बुलाए गए हैं और इस तरह से शेड्यूल सारा बताया गया है। तो टोटल जो है वो 3843 जो स्टूडेंट्स है वो बुलाए गए हैं काउंसलिंग में, और लड़कों की बात करूँ तो 2421 स्टूडेंट जो है वो बुलाए गए हैं। तो काउंसलिंग में बुलाए जाने का मतलब ये नहीं है कि आपको मेरिटोरियस स्कूल में सीट मिल गई है, तो सिर्फ एलिजिबल स्टूडेंट्स को ही इसमें सीट मिलेगी, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस है। तो और भी बहुत सारी इंस्ट्रक्शन है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, वो वीडियो लंबी हो जाएगी। इंस्ट्रक्शन जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। फिलहाल आप काउंसलिंग का शेड्यूल देख लीजिए, ये मेरिटोरियस का है और जो आ, school of eminence है उसका जो टाइम है काउंसलिंग का वो पंद्रह मई है, ठीक है। नोट कर लीजिए, काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो पंद्रह मई है, ठीक है। तो पंद्रह मई को school of eminence की काउंसलिंग होगी, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं Merit List के बारे में। तो ये सारी Merit List है, तो यहाँ पर आपकी सारी जो डिटेल्स है, तो यहाँ पर category general, private school, women house headed और डिसेबल्ड, ये सारे हैं। इसके अलावा लड़कियों की ये जो लिस्ट है, तो अभी आपको ये जो Merit List है कहाँ पे मिलेंगी, तो देखिए जब आप इनकी जो वेबसाइट खोलेंगे ना तो यहाँ पे अभी कोई भी आपको लिंक नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको जैसे पता है कि मेरी अपनी पर्सनल वेबसाइट है जिसका नाम है digitech gyan dot com, तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। इसके अलावा अगर आप डायरेक्ट वेबसाइट खोलोगे तो आपको यहाँ पे एक लिंक मिलेगा merit list of meritorious school and school of eminence की। तो इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको देखिए दो लिस्टें मिल जाएंगी, male merit list download link और female merit list download link. तो आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस लिस्ट पर पहुंच जाएंगे। तो इस तरह से आप अपनी जो Merit List है उनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिलहाल बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है आप सभी के लिए, और कुछ स्टूडेंट्स नर्वस भी होंगे कि क्या उनका नाम Merit List में है या नहीं है। तो प्लीज़ अगर आप वीडियो देखेंगे और अपना नाम चेक करेंगे तो मुझे प्लीज़ ज़रूर लिखिएगा कि क्या आपका नाम है और क्वालिफाइड हो चुके हैं, Merit List में आ चुके हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और जिनका नाम नहीं आएगा वो भी जरूर मेंशन कीजिएगा, उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे वो अब क्या करेंगे। तो ये छोटी सी वीडियो है, मैंने जस्ट कोशिश की है आपको अपडेट करने की कि आपकी जो काउंसलिंग है, शेड्यूल है वो आ चुका है, आपकी जो Merit List है वो भी जारी हो चुकी है। तो ये सारी चीज़ें आपको मेरे इस लिंक पर मिल जाएंगी। ये जो लेटर है वो भी मैं अपलोड कर दूंगा, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक जो है वो मिल जाएगा। तो एक बार फिर से कह रहा हूँ कि अगर चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब तक आपकी क्लासेस स्टार्ट नहीं होती मैं आपको पूरी या जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करूँगा। इसके अलावा काउंसलिंग की जो भी अपडेट्स होंगी, डेली अपडेट्स जो है वो मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। तो चलिए वीडियो को ख़त्म करूँगा, जल्दी मिलूंगा अब नेक्स्ट वीडियो में।